देश के एक Agniveer ने उड़ाई पीएम मोदी की नींद। देश में पहली बार Agniveer भर्ती का खौफनाक साइड इफेक्ट आया सामने। क्या विपक्ष इसलिए कर रहा था Agniveer भर्ती का विरोध? खबर जानकर आप भी पकड़ लेंगे अपना माथा। Agniveer को मिल रही थी कम सैलरी, चलाना जानता था बंदूक, फिर शुरू किया ऐसा खौफनाक तांडव कि हिल गई सरकार। अभी कुछ दिनों पहले जब केंद्र सरकार ने Agniveer योजना की शुरुआत की थी तो चारों तरफ हाहाकार मचा था। लोग कह रहे थे कि ये नौजवानों के साथ मोदी सरकार खिलवाड़ कर रही है। ऐसे युवक जो सेना में भर्ती होंगे और पांच साल देश की सेवा करने के बाद जब वो घर वापस लौटेंगे तो फिर वो एक एक पैसों के मोहताज हो जाएंगे। ना तो उन्हें सेना से रिटायर होने का तमगा मिलेगा और ना ही किसी तरह से कोई आर्थिक मदद मिलेगी। ऐसे में वो किसी गलत रास्ते पर भी जा सकते हैं क्योंकि वो अस्त्र शस्त्र चलाने में निपुण होंगे। एक ऐसा ही मामला अब सामने आया है जिसे जानने के बाद हर कोई हैरान है। दरअसल पंजाब पुलिस ने चोरी और लूटमार के मामले में एक Agniveer को गिरफ्तार किया है। आरोपी इश्मित सिंह उर्फ ईशु साल 2022 में भारतीय सेना में भर्ती हुआ था। उसके भाई प्रभप्रीत सिंह उर्फ प्रभ और बलकरण सिंह, जो एक टैक्सी सर्विस के लिए काम करते थे, सभी ने यात्री बनकर एक कैब ड्राइवर को लूट लिया। और ये कोई पहली घटना नहीं थी, इससे पहले भी उन्होंने कई घटनाओं को अंजाम दिया था और अब वो पुलिस के हत्थे लग गए हैं। तीनों आरोपियों की उम्र 18 से 22 साल के बीच है और वे फाजिल्का के रहने वाले हैं। उन्होंने 12वीं कक्षा तक पढ़ाई की है। पंजाब पुलिस ने इस अपराध में एक Agniveer के शामिल होने की सूचना सेना को भी दे दी है। मोहाली पुलिस ने लूटपाट और चोरी करने वाले एक गिरोह के तीन सदस्यों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने इनके पास से एक चोरी की टैक्सी, स्विफ्ट डिजायर, एक बुलेट मोटरसाइकिल, एक एक्टिवा स्कूटर, दो जिंदा कारतूस के साथ साथ एक देसी पिस्तौल और चोरी के दो मोबाइल फोन बरामद किए हैं। एसएसपी मोहाली के मुताबिक आरोपी इलाके में लूटपाट और चोरी की कई वारदातों में शामिल हैं। वे ऐप के जरिए टैक्सी बुक करते थे और फिर बंदूक की नोक पर ड्राइवरों को लूट लेते थे। एक जांच अधिकारी ने खुलासा किया कि ईशु 2022 में सेना में भर्ती होने के बाद से पश्चिम बंगाल में कार्यरत था। वो मई में एक महीने की छुट्टी पर घर आया था, लेकिन कम सैलरी के कारण वापस ही नहीं लौटा। अधिकारी ने कहा कि वो यानी कि ईशु अपने परिवार से दूर रह रहा था। उसे बीस हजार रुपए का मामूली वेतन मिलता था और वो अपने भविष्य को लेकर असमंजस में था। वो सेना में वापस नहीं लौटना चाहता था। ऐसा लगता था कि उसने अपराध की दुनिया में कदम रखने का मन बना लिया था, क्योंकि वो हथियार खरीदने के लिए कानपुर गया था, जिसका इस्तेमाल उसने लूटपाट में किया था। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ भारतीय न्याय संहिता की धारा 307 मौत या चोट पहुंचाने के बाद चोरी करना, 308 यानी कि जबरन वसूली, 125 यानी कि मानव जीवन को खतरे में डालना, इकसठ दो यानी कि आपराधिक मामला और आर्म्स एक्ट यानी कि पच्चीस चौवन उनसठ के तहत मामला दर्ज किया है। दोस्तों, इस तरह की घटना को लेकर के आपकी क्या राय है और खास तौर पर इस तरह की घटना में एक Agniveer का शामिल होना, इसे आप कैसे देखते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर बताएं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।